हेलो गुड मॉर्निंग नमस्कार राम राम। आ, कैसे हो बच्चों? I think सब बढ़िया है। चलिए आज हम लोग क्लास नाइन के बारे में बात करने वाले हैं। हम क्लास नाइन के बायो के फ़र्स्ट चैप्टर के बारे में बात करेंगे जिसका नाम है cell the fundamental unit of life. इस चैप्टर के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। We already have studied these such topics in previous classes. Uh, but uh, in this chapter we will discuss about the cell in much more detail. Uh, now if we would like to start this chapter, we have to recall the first of the topic that how we are composed of, how the life has been composed of. Uh, let us first imagine, is it possible to have a body to form an organism without cell? In the uh, class 8 we have studied about it that cells combine together to form tissue, tissue combined together to form organ, organ combined together to form organism, etc., etc. तो उसी सेल के बारे में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ अब अगर हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं तो थोड़ा सा इस बेसिक लेके चलते हैं कि ये जो सेल है that is the fundamental unit of unit of life, ये फंडामेंटल क्यों कहा गया, ये सेल क्या है, what is cell, how cell was discovered, ये तो हम लोग बाद में बात करेंगे, बट इसको फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ क्यों कहा गया, पहले इस चीज़ की हम लोग चर्चा करेंगे। सबको पता है कि the organism that is that belongs from a simple to a most complex organism. जैसे एक चींटी से लेकर के एक एलिफेंट का अगर बात करें तो सब सेल का बना पड़ा होता है। Every one is made up of tiny tiny microscopic units that is known as the cell. अब अगर बात करा जाए कि ये ठीक है माइक्रोस्कोपिक यूनिट है, बहुत छोटा यूनिट है, तो इसके कहाँ से आया, कैसे आया, लोग इसके बारे में कैसे जाने, क्योंकि भाई ये तो बात साफ है कि no one can imagine the structure, the shape, the size, the existence of an organism without cell. ये तो फैक्ट की बात है, बट uh, क्या है, कैसे है, डिटेल में हम लोग पढ़ेंगे इसको। सेल चैप्टर हम लोग को यही पढ़ना है कि सेल क्या होता है, सेल की डिस्कवरी कैसे हुई, सेल के अंदर के पार्ट्स कौन कौन से हैं, वो क्या क्या काम करते हैं, कैसे फंक्शंस क्या है उनके, ठीक है। तो चलिए सेल को अगर हम लोग डिफाइन करें तो सेल को कहते हैं कि cell is the smallest structural functional unit of life. अब यहाँ पे स्मॉलेस्ट का मतलब क्यों, तो स्मॉलेस्ट इसलिए क्योंकि हमारा जो बॉडी है वो सब, जैसे हम लोग केमिस्ट्री में पढ़ते थे कि कोई भी सबस्टांस जो है वो एटम का मिलकर बना होता है और एटम जो हो गया उससे स्मॉलेस्ट यूनिट हो गया। उसी तरीके से कोई भी ऑर्गेनिज्म जो है वो सबसे छोटे यूनिट्स जो है वो सेल से मिलकर बना है और इसीलिए कहा जाता है कि सेल इज द स्मॉलेस्ट. और स्ट्रक्चरल इसलिए क्योंकि ऑर्गेनिज्म का बॉडी का स्ट्रक्चर बिना सेल का पॉसिबल नहीं है, इसलिए इसको स्ट्रक्चरल भी कहा गया। और फंक्शनल इसलिए है कि जो सेल है हम आ, कि मतलब कि हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है ये काम करता है, ये स्टोमक जो है ये काम करता है, इंटेस्टाइन जो है ये काम करता है, मतलब वो नहीं, हम नहीं, वो नहीं कर रहा एक्चुअली, हम कुछ नहीं कर रहे, कोई भी काम हमारे द्वारा परफॉर्म नहीं हो रहा, वो सारा का सारा काम सेल के द्वारा परफॉर्म हो रहा है। तो इसलिए हम लोग को कहना पड़ता है कि cell is the smallest structural and functional unit of life. अब सेल की अगर हम बात करें तो सेल को एक माइक्रोस्कोप के द्वारा डिस्कवर किया गया था। चलिए कंटिन्यू करते हैं हम लोग facts about the cell discovery. चलिए फैक्ट नंबर वन और टू आपके स्क्रीन पे दिखाया गया है, फिर अगली स्लाइड में हम लोग बाकी के पाँच फैक्ट देखेंगे। तो फैक्ट्स अबाउट सेल डिस्कवरी में पहला फैक्ट है कि Robert Hooke, an English botanist, observed thin section of cork of bark of a tree under a self-designed compound microscope and noticed honeycomb-like compartments. ये कहानी भी हमने पहले थोड़ी देर पहले मैंने आपको सुनाई कि रॉबर्ट हुक जो थे वो एक ब्रिटिश बोटेनिस्ट थे, बायोलॉजिस्ट थे, जो पेड़ पौधों के बारे में स्टडी किया करते थे। वो एक बार अपने बनाए गए माइक्रोस्कोप के अंदर एक ट्री के बार्क को स्टडी कर रहे थे, तो उन्हों उनको हनी कॉम की तरह कंपार्टमेंट्स उसमें दिखा। हनी कॉम का मतलब हनी बी का जो बीहाइव होता है उसमें छोटा छोटा, उसको, उसको ध्यान से देखो तो छोटे छोटे रूम की तरह डिजाइन दिखता है। तो उन्होंने इन छोटे छोटे कंपार्टमेंट्स को ही नाम दिया cell. Term cell was derived from, term cell जो है लैटिन वर्ड से आया जिसको सेल्ला कहा जाता है। सेल्ला का मतलब लैटिन में होता है little room. He explain his observations in a book namely Micrographia, और उनके सारे ऑब्जर्वेशंस उनके द्वारा एक पब्लिश बुक में दिखा लिखा गया है जिसको माइक्रोग्राफिया कहा गया। He actually observe the rigid cell walls of the dead cell. वास्तव में रॉबर्ट हुक ने जिस चीज की खोज की थी वो था प्लांट के रिजिड सेल वॉल की, आ, जो जनरली डेड सेल्स होते हैं। ठीक है, तो ये था आपका फैक्ट नंबर वन। अब स्क्रीन पे फैक्ट नंबर टू देखिए। कहा जा रहा है कि एंटोन वन लीवेनहॉक जो 1674 में उन्होंने बैक्टीरिया को ऑब्जर्व किया था, सबसे पहली बार बैक्टीरिया को देखा था, वो भी बैक्टीरिया जो माउथ में प्रेजेंट रहता है, from the tartar of teeth, उस टीथ में प्रेजेंट बैक्टीरिया को उन्होंने पहली बार देखा था। उसके बाद एरिथ्रोसाइट्स यानी कि फिश में प्रेजेंट बैक्टीरिया को देखा था, उसके बाद स्पर्म्स को देखा था, और उसके बाद प्रोटोजोअन्स में वर्टिसेला को देखा था। इस तरीके से मतलब उन्होंने जब अपने माइक्रोस्कोप की डिस्कवरी की, डिस्कवरी मतलब इन्वेंशन किया, उसके बाद उन्होंने बहुत सारी चीज़ों को देखा। लेकिन बैक्टीरिया के फादर, बैक्टीरियोलॉजी के फादर उन्हें कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने सबसे पहले बैक्टीरिया को देखा था। ये दोनों पॉइंट आप अपने कॉपी में नोट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब अगले स्लाइड में आते हैं हम लोग।
इस स्क्रीन पे आपको छह फैक्ट दिखाई दे रहे हैं। इस छह फैक्ट में से आपका जो सबसे ऊपर में फैक्ट है इस तीस यानी कि फैक्ट नंबर थर्ड कहता है कि N Grewe propose cell concept which states the cell is unit of structure of organism. N Grewe नामक व्यक्ति ने सबसे पहले सेल के कॉन्सेप्ट को लाया था जो 1682 में, और उनका कहना था कि सेल जो है वो स्ट्रक्चर है ऑर्गेनिज्म का, यूनिट ऑफ स्ट्रक्चर है ऑर्गेनिज्म का। हालाँकि आगे बढ़ने के बाद जब हम लोग सेल थ्योरी पढ़ेंगे तो वहां पे भी ये सारी बातें एक बार वापस से सामने आएंगी। इसके बाद चलिए अगला फैक्ट कहता है कि Robert Brown, fact number fourth और इस स्क्रीन पे दिखाया गया सेकंड फैक्ट कि 1831 में रॉबर्ट ब्राउन ने न्यूक्लियस को डिस्कवर किया था ऑर्किड प्लांट के रूट सेल्स में। फैक्ट नंबर थर्ड, पुरकिंजे ने 1839 में प्रोटोप्लाज्म नामक वर्ड को कॉइन किया था। और प्रोटोप्लाज्म उन्होंने कहा था एक ऐसे सबस्टांस को जो जेली लाइक सेमी फ्लूइड था जो सेल के अंदर पाया जाता था। उन्होंने सेल के अंदर पाए जाने वाले जेली लाइक सेमी फ्लूइड को प्रोटोप्लाज्म टर्म दिया था 1839 में। चलिए अब फैक्ट नंबर सिक्स पे आते हैं, या और अब स्क्रीन पे जो फैक्ट फोर्थ है उसमें M J Schleiden 1838 and Theodor Schwann 1839, ये दो व्यक्ति हैं जिनको सेल थ्योरी के लिए जाना जाता है। इन दोनों व्यक्तियों ने बारी-बारी से प्लांट और एनिमल सेल के बारे में डिस्कवरी की और इन दोनों के बारे में स्टडी करके अपने पॉइंट्स को दुनिया को दिया, जिसके बाद सारे के कंक्लूजन्स को एक साथ सेल थ्योरी के नाम से पब्लिश किया गया। Fact number sixth, seventh actually, fact number seventh कह रहा है कि Rudolf Virchow 1855, a German physiologist, propose theory of lineage which states omnis cellula e celluli, which means that new cells are formed from pre-existing cells. Rudolf Virchow ने 1855 में अपना एक थ्योरी दिया, थ्योरी ऑफ लिनेज कहा जाता है, जिसमें ये उन्होंने बताया कि जो आ, सेल है वो पुराने यानी कि पहले यहाँ पे जो एग्जिस्ट करने वाले सेल है उसी से ओरिजिनेट होते हैं। All cells arises from its pre existing cell, मतलब कोई भी सेल नया बन रहा है तो वो पुराने सेल से बनेगा। इसको ये, ये स्टेटमेंट रुडोल्फ विर्चो के द्वारा दिया गया था 1855 में, जो एक जर्मन फिजियोलॉजिस्ट थे, और इनके इस स्टडी को थ्योरी ऑफ लिनेज कहा जाता है। इस स्क्रीन पे दिखाया जा रहा है लास्ट फैक्ट और फैक्ट नंबर एट कहता है कि नॉल एंड रस्का, इसको एम नॉल एंड ई रस्का भी कहा जाता है, 1932 में आ, जो जर्मनी के थे, they design the electron microscope which was employed to the study of ultrastructure of cell and various cell organ in nineteen forties. 1940 के सालों के आसपास 1932 में इमनॉल ई रुस्का ने इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की खोज कर दी, जो माइ-, कंपाउंड माइक्रोस्कोप से एक जनरल माइक्रोस्कोप से थाउजेंड टाइम्स मैग्नीफाइड इमेज दिखाता है। यानी कि एक सेल के अंदर जो माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर्स थे उनको भी बहुत ज़्यादा बड़ा करके दिखाने में हेल्प करता है। और ये जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप था वो इनके द्वारा 1932 में डिस्कवर होने के बाद 1940 के आसपास आ, लोगों को, बायोलॉजिस्ट को इसका बहुत फ़ायदा मिला और उन्होंने सेल के बहुत छोटे से स्ट्रक्चर को भी बहुत ज़्यादा डीप स्टडी कर पाने में दक्षता हासिल कर ली। ठीक है, तो ये था फैक्ट नंबर एट और नाइन्थ I think. और इसके बाद हम लोग देखते हैं डिस्कवरीज के फैक्ट्स में लास्ट वाला फैक्ट। लास्ट वाला फैक्ट कहता है कि in text of modern researchers the old cell theory has been modified and it has been stated as follows. अब आज रिसर्चर्स को ध्यान में देखते हुए अगर इनके स्टडीज को देखा जाए तो पुराने सेल थ्योरी को इन्होंने चेंज करके, मॉडिफाई करके, सुधार करके कुछ इस तरीके से बना दिया। आज के जो सेल थ्योरी है उसके हिसाब से कुछ पॉइंट्स हैं जिनमें से पहला पॉइंट कहता है कि all living organisms are composed of cells और सेल्स प्रोडक्ट। सारे के सारे जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो सेल से बने होते हैं और सेल प्रोडक्ट से बने होते हैं। या तो सेल का बना होगा, नहीं तो सेल के प्रोडक्ट का बना होगा, जाहिर सा बात है। हर लिविंग ऑर्गेनिज्म के की यही कहानी है। सेकंड पॉइंट कहता है कि all new cells arises as a result of division of pre existing cell. सारा का सारा जो नया सेल है वो प्री एग्जिस्टिंग सेल से ही बना है। रुडोल्फ विर्चो का जो स्टेटमेंट है वो यहाँ पे कंबाइन हो गया। Point number three, all cells are basically alike in chemical composition and metabolic process. कह रहा है कि सारे के सारे जो सेल होते हैं उनमें उनका जो बनावट होता है लगभग एक जैसा होता है। उनको बनाने के लिए जिस सब्सटेंसेस यूज हुए पड़े होते हैं वो लगभग एक जैसे ही होते हैं और उन सब में होने वाली जो मेटाबॉलिक एक्टिविटी, जो बेसिक एक्टिविटीज हैं सारे चीज़ों को पूरा करने के लिए, वो सारे एक जैसे लगभग होते हैं। पॉइंट नंबर फोर्थ कहता है कि the function of an organism as a whole is the outcome of the combined activities and interactions of the constituent cells. कह रहा है कि the function of an organism as a whole, किसी ऑर्गेनिज्म के बारे में अगर बात करें कि एक ऑर्गेनिज्म कंप्लीटली ये परफॉर्म करता है, ये काम करता है, वो काम करता है, तो वो काम जो है वो ऑर्गेनिज्म के द्वारा नहीं बल्कि उस ऑर्गेनिज्म के बॉडी में जो प्रेजेंट सेल्स हैं उन सारे अलग-अलग टाइप के या फिर बहुत सारे जो डिफरेंट सेल्स हैं उन सेल्स का मिलकर के किया गया काम का रिजल्ट है। Cell is the structural and functional of all living beings. ये बेसिक चीज़ है, इसके बारे में लोगों ने पहले भी बातें करी थी कि सेल जो है वो सारे लिविंग बीइंग का स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट है। इसके बिना कोई भी ऑर्गेनिज्म का स्ट्रक्चर इमेजिन कर पाना भी पॉसिबल नहीं है। It is not possible to form, just imagine a life of any organism और imagine a structure of any organism और imagine the working of an Organism or organ or performing any function in the absence of cell is quite difficult. So आज के लिए इतना ही। आज हम तो हम लोगों ने बात किया है कि सेल के डिस्कवरीज के फैक्ट्स तक हो गए। अब अगले क्लास में हम लोग बात करेंगे सेल थ्योरी के बारे में। आप लोग चाहें तो इन सारे नोट्स को बारीक बारीक से अपनी कॉपी में उतार सकते हैं, ये आपका नोट्स भी बन जाएगा, ठीक है। और आपको कोई भी डाउट हो, प्रॉब्लम हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में आ, पूछना ना भूलें, ठीक है। चलिए ओके, आते रहिए, पढ़ते रहिए, सीखते रहिए। धन्यवाद, bye bye, may God bless you, thank you.